नमस्कार दोस्तों ये वीडियो हम अपने फ्रेंड्स के लिए बना रहे हैं अपने कुलीज के लिए बना रहे हैं जो जनरल प्रेक्टिशनर हैं फैमिली फिजीशन हैं जिनके पास कई बार सर्जिरी के बाद पेशिंट आते हैं जिसमें ड्रेसिंग करनी पड़ती है या उन सर्जिकल ड्रेसिंग कैसे करते हैं तो आज हम बात करेंगे कि यह जो नेगटिव सक्षन ड्रेन कई पेशिंट्स आपके पास क्लिनिक्स पे आते हैं और वो अपने सर्जेंट्स के पास आजकल कोविड की वज़े से नहीं पहुँच पाते हैं तो आप लोगों को इसका ध् करते हैं नेगटिव सक्षन की वज़े से अंदर जितना भी फ्लुड कलेक्ट होता है क्योंकि बहुत सारे पेशिंट पूछते हैं कि यह से लिए डाला गया है यह बलड क्यों आ रहा है एक्चुली जो अंदर जब भी हम ऑपरेट करते हैं तो फ्लुड कलेक्ट होता है करते हैं तो इसलिए नेगटिव सक्षन ड्रेन लगाते हैं इसको नेगटिव सक्षन ड्रेन क्यों कहते हैं क्योंकि इस बॉक्स को हमने दबा कर प्रेस करके इसके सारी हवा बाहर निकाल कर इसको अटाइच किया गया है इसलिए नेगटिव प्रेशर की वज़े से अंदर स तो पहली चीज कई बार जब आप पेश्ट को घर पे विजिट करते हैं या पेश्ट क्लिनिक पर आता है तो पहली चीज हमें यह देखनी है कि यह negative section काम कर भी रहा है या ऐसे ही लगा हुआ है तो कैसे पता चलेगा यह box आप देख रहे हैं यह पूरा compressed है यह ऐसे होना चाहि अगर आपका box लगा हुआ है और इसमें fluid भी नहीं है और इसका size भी पूरा बड़ा है that means it's not working इसका size तब बड़ा होता है जब यह fluid से भर जाता है अब यह देखे बिलकुल खाली है अगर इस तरह का आपको कभी patient देखने को मिलता है that means this section is not working तो यह क्यों काम नहीं करता है कहां कहां problem आ सकती है आपको यह देखना है पहली चीज़ तो यही कही बार यहीं से lose होता है आपको यह चेक करना है दूसरा कई बार यहां से भी lose हो सकता है तो आपको यह भी चेक करना है यह पहले दो points है तीसरा यह आप connector देख रहे हैं यह connector है जिसके अंदर एक छोटी pipe अंदर से आ रही है और ये बड़ी pipe negative section के अंदर जा रही है तो ये कई बार इसमें एक छोटा सा valve है ये कई बार खुला रहा जाता है कई बार जब patient travel करता है गाड़ी में shift करते हुए कई बार ये खुल जाता है और किसी का भी ध्यान इसकी तरफ नहीं जाता है अगर ये खुला होगा तो negative section drain काम नहीं करेगा next यहां ये जो pipe अंदर जा रहा है इसमें black marking होती है मैं अभी आपको दिखाऊंगा जब इसको निकालेंगे हम अगर वो black marking आपको बाहर दिख रही है कहीं पर इस तरह से दो black marking होती है अगर वो कहीं बाहर है skin से that means drain is not working उसको skin के अंदर होना चाहिए अभी हम आपको दिखाएंगे कई बार हमें इसको खाली करना होता है patient आपके पास आता है ये पूरा भरा हुआ है आपको खाली करना है तो आप कैसे करेंगे जैसे मैंने बताया इसको wanted detach करेंगे लेकिन detach करने से पहले lock लगा देंगे lock है यह ऐसे खुल जाता है और यह ऐसे lock हो जाता है तो जब भी आप इस box को खोलेंगे उससे पहले drain को lock करो देंगे तो इसको यहां से हटाना है आपने यहां से ये टेटाइच करना है और उसके बाद आपने हमेशा गलॉप पहने होने चाहिए जब भी हम इसको हैंडल करेंगे ड्रेसिंग को हैंडल करेंगे तो आपके पास गलॉप होने चाहिए तो इसमें हमें सबसे पहले देखने कितना ड्रेन आया है क्योंकि एक बहुत इंपोर्ट तो आप एक फिंगर यहां रखेंगे, इसको ऐसे होरिजेंटल करेंगे, तो इसमें बहुत अच्छा नहीं दिखाई दे रहा है, लेकिन यह मार्किंग्स होती है, यह जो फिलूड का लेवल है, यह 50, 100, 150, इस तरह से, इस तरह से मार्किंग्स होती है, तो आपने यहां पर द पानी अंस्टेराइल होता है, और हमारा बॉक्स वूंड के साथ डारेक्टली कॉम्मूनिकेट कर रहा है, तो कभी भी इसको पानी से नहीं दोना है, इसको वापस लगाना है, वापस कैसे लगाएंगे, वापस लगाने के लिए पहले हमें इसको वापस इसको नेगटिव इसे दबा कर negative pressure देना है कुछ लोग गलती क्या करते हैं कि इसको ऐसे रखके इसको प्रेस करते हैं तो इसमें क्या होता है कि बलड आपके face पर आ जाता है और आपको infection हो सकता है तो इसके लिए दो लोगों की जरूरत है जैसे मैंने प्रेस किया और जो मेरी इसको हमेशा किसी लोग लगा हुए है कई बार आपने negative suction चार्ज किया लेकिन लोग खोलना भूल गए तो तो आपको हमेशा लोग खोलना है ऐसे राइट अब बात करते हैं कि इसको निकालना कब है आपने फिलूट देखा अगर आपको लगता है कि इस लेस देन 50, 40 ml है 30 ml है 20 ml है तो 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 आपको सर्जन से एक वार कंसल्ट करना चाहिए कि इसको निकाल सकते हैं कि नहीं निकालने के लिए सबसे पहले निकालने से पहले लॉक करेंगे नमबर 1 आपके पास एक surgical blade इस तरह से यह नमबर 11 surgical blade है और एक गौज होना चाहिए आपके पास तो कई बार उसके साथ एक क्लॉट भी आता है जो पूरे एरिया को स्वायल कर सकता है तो इस तरह से आपने स्टिच निकालना है और इसको पुल करना है तो अब इसमें मैं आपको वह मार्किंग दिखाता हूं जिसके हम बात कर रहे थे यह देखिए यह मार्किंग आप देख सकते हैं यह मार्किंग है दिखाई देरे हैं तो यह मार्किंग पूरे एरिया को खराब कर देता है तो आपने क्या करना है क्लॉट को ऐसे साथ साथ रोल कर लेना है यह देखिए अंदर से पुरा क्लॉट निकलता आएगा और यह देखिए इसको आपने क्लीन किया और आपने इसको येलो बिन में डिस्पोस कर देखिए